दो हजार बाइस के सबसे बड़े चुनावी राज ये उत्तर प्रदेश के लिए हुए सर्वे के नतीजे सामने आ गए हैं एबीपी न्यूज सी वोटर के सर्वे के मुताबिक दो हजार बाइस में एक बार फिर से बीजेपी सत्ता में वापसी कर सकती है लेकिन उसे कुछ सीटों का नुकसान उठाना पड़ सकता है नमस्कार मैं हुआ विनाश और आप देख रहे हैं अनकट एबीपी न्यूज सी वोटर के सर्वे के मुताबिक दो हजार बाइस में होने वाले चुनाव में बीजेपी को 269 से 266 सीटे मिल सकती है वहीं अखिलेश यादो की समाजवादी पार्टी को 109 से 117 सीटे मिलने का अनुमान जताये गया है मायावती की पार्टी बीएसपी को 12 से 16 सीटे मिलने का अनुमान लगाये जा रहा है वहीं प्रियंका गाधी वाडरा के नेत्रित्तों में चुनाव लड़ रही कॉंग्रेस को महज 3 से 7 सीटे ही मिलती दिख रही है राश्य लोकदल, सुहेल देव पार्टी, AIM-AIM समेत और दूसरे छोटे दलों को 2025 के चुनाव में 6 से 10 सीटों के बीच ही संतोस करना पड़ सकता है सर्वे बता रहा है कि BJP गटबंधन को सबसे जादा 42 फीजदी वोट मिल सकते है समाजवादी पार्टी और उसके साथ हाय छोटे दलों को मिला कर बने गटबंधन को करीब 30 फीजदी वोट मिल सकते है अकेले चुनाव लड़ने का एलान करने वाली बीच पी को 16 फीजदी, कॉंग्रेस को 5 फीजदी और अन्य दलों को 7 फीजदी वोट मिलने का अनुमान लगाये गया है लेकिन अगर साल 2017 के नतीज़ों से तुलना करें तो एक बेहत दिल्चस्प तस्वीर उभर कर सामने आती हुई दिख रही है उत्तरप्रदेश की कुल 403 विधान सभा सीटों में से बीजेपी ने 312 सीटों पर उस वक्त जीत दर्ज की थी तब उस वक्त यूपी में मुख्यमंत्री का कोई चेहरा नहीं था लेकिन इस बार सीएम योगी के चेहरे पर सर्वे में सरकार बनाने वाली बीजेपी को करीब करीब 45 सीटों का नुकसान होता दिख रहा है वहीं 2017 में महस 47 सीटों पर जीतने वाली सपा को इस बाद 60-65 सीटों का फाइदा होता हुआ नजर आ रहा है वही 32 साल से सत्ता में वापसी की कोशिश कर रही कॉंग्रेस के लिए अब भी इंतजार ही दिख रहा है रही बात मायावती की तो उन्होंने तो साफ कर दिया है कि उनकी पार्टी BSP अकेले ही चुनावी मैदान में उतरेगी और अकेले चुनावी मैदान में उतरने का खामियाजा अभी से सर्वे में दिखने लगा है वहीं पशिमी UP में चौधरी अजित सिंग के निधन के बाद उनकी पार्टी रालोद की कमान जैन चौधरी के हाथ में है उन पर भी प्रदर्शन का दबाव है लेकिन किसान आंदोलन को समर्थन करने के बाद भी रालोद को बड़ा फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है बाकी तो ये आपको बताने के ज़़ूरत नहीं है ये सिर्फ ओपीनियन पोल है और वो भी चुनाव से करीब पांच महीने पहले का असली चुनाव अब भी दूर है और इन पांच महीनों के दोरान उत्तर प्रदेश की सियासत में कई बड़े उलट फेर देखने को मिल सकते हैं 403 विधान सभा सीटों वाले सबसे बड़े राज्य में कब क्या चुनावी मुद्दा बन जाए और कब वोटर का मूड बदल जाए इसके बारे में ठीक ठीक अनुमान लगाना बेहत मुश्किल होता है इसलिए अभी थोड़ा इंतजार करिए बाकी जाते जाते बता दें कि यूपी में स्यासी पारे के चड़ने के साथ ही आप यूपी की ग्राउंड रिपोर्ट लगातार अंकट पर देख पाएं इसलिए अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और अगर आपको ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहा है तो हमारे पेज को लाइक कर लिए शुक्रिया